हेलो दोस्तों, मेरा नाम अभय प्रताप सिंह है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम रीजनिंग बाय अभय प्रताप सिंह है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि Current Affairs कैसे तैयार करनी चाहिए। लाइक जो आरआरबी ग्रुप डी का एग्ज़ाम है उसमें Current Affairs का जो पोर्शन आता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप समझ लीजिए, अगर आप Current Affairs सही से नहीं पढ़ते हैं तो आप समझ लीजिए कि पाँच से छः नंबर का आपका नुकसान है उसमें। और होता क्या कि यही जो पाँच पाँच से छः नंबर हैं वही हमें मेरिट से बाहर कर देते हैं। तो उसमें करना क्या है, Current Affairs इतना टफ नहीं है। लाइक उसको अगर हम इंटरेस्ट लेके पढ़ेंगे और एक मैनर वे में, मतलब एक सही तरीके से अगर हम पढ़ते हैं तो Current Affairs हमारा बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। इसमें करना क्या है कि आपको दो कॉलम बनाने हैं, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय। उसमें उसमें करना क्या है कि जो राष्ट्रीय जो हैं मतलब न्यूज़ेज़ हैं जो इम्पोर्टेंट है वो आपने राष्ट्रीय में लिख लिया, जो अंतर्राष्ट्रीय है उसको अंतर्राष्ट्रीय में लिख लिया। उसके बाद आपको क्या करना है कि हर एक योजनाएँ नहीं नोट करनी है, हर एक चीज़ नेशनल चीज़ें नहीं नोट करनी है, ना ही इंटरनेशनल। आपको करना क्या है कि जो आपको इम्पोर्टेंट है, जो चीज़ें कोरिलेट हो रही हो एग्ज़ाम में या चर्चाओं में है, तो उसको आपने अगर राष्ट्रीय तो राष्ट्रीय में लिख लिया और अंतर्राष्ट्रीय तो अंतर्राष्ट्रीय में लिख लिया। उसमें कुछ क्या होती है, सरकार की योजनाएँ होती हैं, सरकार की योजनाएँ वो इम्पोर्टेंट, कुछ इम्पोर्टेंट होती हैं, कुछ चल रही होती हैं किसी के बारे में, या उसका उद्घाटन हो रहा होता है या उसके बारे में प्रचार प्रसार होता है, तो उसको आपने वहाँ लिख लिया। दूसरा क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय में मान लीजिए बहुत सारे जो हमारे विदेश के मामले होते हैं, या फिर या कह लीजिए कि विदेश सचिव कहीं पे जाते हैं जो उद्घाटन होता है, या कहीं से मतलब किसी चीज़ के बारे में हमारी वार्ता होती है, तो उसको आपने अंतर्राष्ट्रीय में लिख लिया। फिर उसमें क्या करना होता है कि आपको हर एक जो Current Affairs में क्या करना है कि आपको कॉलम बना के ही काम करना है। जैसे अगर देख लिया जाए कि मान लीजिए सीएम है तो स्टेट के पूरे सीएम आपने लिख लिए, उधर क्या है इंटरनेशनल में आपने प्रेसिडेंट और पीएम एक तरफ लिख लिए। अब आपको हर एक पीएम और पीएम नहीं लिखना है, ना ही प्रेसिडेंट लिखना है। जो इंपॉर्टेंट है, जिससे हमारी संधि हो रही है, जिससे हमारे कुछ व्यापार हो रहे हैं, उसके बारे में ही लिखना है, ठीक है। अब बात हम करते हैं स्टेट में। स्टेट में क्या करना है कि आपको स्टेट में पहले सीएम हो गया, ठीक है, उसकी कैपिटल, फिर उसके बाद क्या है स्टेट की कैपिटल आपने लिख लिया, प्रमुख त्यौहार जो हो रहे हैं वो लिख लिया, ठीक है। उसके बाद जो त्यौहार के बाद आज जो समय में एक नया चीज़ जो ट्रेंड पूछा जा रहा है एग्ज़ाम में, वो है फ्रूट्स के बारे में। फ्रूट्स कौन से किस राज्य में ज़्यादा फेमस है, तो वो आपने लिख लिया। फिर क्या हो, ये सब क्या करना है कि आपको अलग-अलग लिखना है। ये नहीं कि आपने क्या करा, एक पेज उठाया जिस पर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय लिखते चले गए। ये जो तरीका होता है ये क्या होता है कि अनइंटरेस्टिंग हो जाता है, जिससे बच्चा पढ़ने या हम लोग जो है पढ़ते नहीं हैं। फिर हमें क्या करना है कि हमें इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं Current Affairs बनाना, हमें क्या करना है कि छोटा-छोटा जो है पेज में या कहीं भी, भी कॉलम बना के उसको करना है।
इसके बाद हमें करना क्या है कि मान लीजिए कुछ बुक्स होती हैं, उसको बुक्स के जो अपडेटेड बुक हैं या जिनके बारे में चर्चाएँ हो रही हैं उस बुक को लिख लिया। हर एक बुक नहीं लिखनी है। या फिर मान बुकर पुरस्कार या जिसको अभी मान लीजिए नेशनल और इंटरनेशनल में अभी कुछ मिलने वाला है तो उसके बारे में लिख लिया। फिर खेल जगत में भी होता है, खेल जगत में आप क्रिकेट का एक तरफ बनाइए, क्रिकेट के बारे में लिख लीजिए, टेनिस है एक तरफ लिख लीजिए, बॉक्सिंग है एक तरफ लिख लीजिए, तीरंदाजी में कौन फेमस है वो आपने लिख लिया, ठीक है, फिर रेसलिंग में कौन फेमस है वो लिख लिया। इससे क्या होता है कि आप अलग अलग लिखने से फ़ायदा ये है कि आपके माइंड में वो क्या होगा कि आप कंठस्थ हो जाएगा और उसको क्या होगा कि एक आपके दिमाग में हौच-पौच नहीं होगा कि आपने ये भी कर, एक जगह लिख लिया वो भी लिख लिया। आपको अलग-अलग कॉलम में बना के उसको लिखना है। उसके बाद क्या करना है कि इम्पॉर्टेंट देखना है कि कौन सा इसमें खिलाड़ी इम्पॉर्टेंट है, ठीक। कुछ योजनाएँ होती हैं वो भी आपको ऐसे ही लिखनी है। फिर आपको करना क्या है, फिल्म फेयर अवार्ड वाले कुछ पुरस्कार होते हैं उसको भी लिख लिया, ठीक है, या खेल जगत में दिए जाते हैं उसको लिख लिया। फिर आपको करना है उसी हिसाब से आपको नोट डाउन करते चले जाना है, ठीक है, कि कौन सा इंपॉर्टेंट है। और जो भी अगर जैसे खेल जगत में कुछ भी अपडेट होता है तो वहाँ पे आपने लिख देना है, ठीक है। और ये नहीं कि मतलब स्केच से लाल पीला आपको करना, कुछ भी नहीं, रटना बिल्कुल नहीं है। अगर आप Current Affairs जिस दिन जब भी आपने रटने की कोशिश करी तो समझ लीजिए आप Current Affairs कभी भी कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। आपको करना क्या है कि कभी भी आपको रटना नहीं है, कोई भी सब्जेक्ट आपको रटना नहीं है, रोज़ाना या हर दूसरे दिन उसको एक बार रिवीजन कर लेना है। रिवीजन करने से फ़ायदा क्या है कि आपने रटा नहीं, आपने देखा हाँ ये ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ये आपने कर लिया। या नृत्य शैलियाँ लिख दी आपने कहीं पे भी, उसका देखा कि आज इस स्टेट का है, ये है, ये पढ़ डाला, तो उससे बेनिफिट क्या होगा कि आप जो हैं आपके दिमाग में हौच-पोच नहीं होगा, एक अलग मैनर में लिखा होगा, जहाँ पे भी अपडेट होगा वहाँ पे आपने अपडेट लिख दिया। इससे आपको बेनिफिट ये हो जाएगा कि आपको पढ़ने में और अच्छा लगेगा। और दूसरा क्या है, जब भी जैसे ही एग्ज़ाम आएगा आपके Current Affairs में जो मार्क्स जो बहुत कम होते थे वो अपने आप ही ग्रो करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि अगर ग्रुप डी के एग्ज़ाम में Current Affairs बहुत मेजर रोल निभाता है। समझ लीजिए अगर आप रीजनिंग, मैथ्स और ये साइंस तो सही कर लेते हैं, लेकिन Current Affairs का चीज़ क्या है, तो क्या होता है कि लड़का, हम लोग जो होते हैं अपडेट नहीं करते हैं, पढ़ते हैं लेकिन उस तरीके से नहीं पढ़ते। तो हमें क्या करना है, थोड़ा इंटरेस्ट लेके पढ़ना है, एक एक चीज़ को अलग-अलग नोट करनी है और उसको रोज़ाना क्या करना है, अपडेट करना है, जिससे हमारी Current Affairs में क्या हो जाएगी, पकड़ अच्छी हो जाएगी। आप किसी भी एग्ज़ाम में बैठोगे तो आपका Current Affairs छूटेगा नहीं। और सबसे अच्छी बात क्या है, इंटरेस्ट लेके पढ़िए। Current Affairs सबसे ब-, अच्छी बात क्या होती है कि अपडेट होती है, उसको आपको याद नहीं करना है, दिन रोज़ाना पढ़ना है। अगर आप ऐसी तरीके से रिवीजन करते रहेंगे तो आपका Current Affairs भी कंप्लीट अच्छा हो जाएगा और उसके साथ जीके भी आपकी अच्छी हो जाएगी।
ठीक है, तो बस आप इसी तरीके से तैयारी करिए। अगर आपको ये मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों में शेयर करिए और इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव लगता है तो अपने दोस्तों में, भाइयों बहनों में सभी को बताइए। ठीक है, ये मेरा जो वीडियो है बेसिकली आरआरबी ग्रुप डी के लिए है, आ, उसके बेस्ड जो भी Current Affairs आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा इसके लिए ये ये वीडियो मैंने बनाया। Thank you so much.